हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये सिक्सटीन्थ मई से लेकर ट्वेंटी सेकेंड मई तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं eight of swords reverse and carriage. और देखिए एट ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप एक उलझन, एक परेशानी महसूस कर रहे थे तो इस वीक उसी उलझन, उसी परेशानी से आप बाहर निकल रहे हैं या फिर बाहर निकलना चाह रहे हैं। या हो सकता है कि जहां एक तरफ इस वीक कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ मसले हैं, वहीं दूसरी तरफ झटपट इन्हीं इश्यूज़, इन्हीं मसलों से आप बाहर भी निकल रहे हैं। और कहीं देखिए जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको छोड़ के आप उन्हीं के सल्यूशन पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और जब भी भी लियोज ऐसी एनर्जीज़ में हम रहते हैं तो बियॉन्ड द पॉइंट हम परेशान नहीं होते हैं, क्योंकि देखिए सल्यूशन पे फोकस करके हमें बहुत ही जल्दी प्रॉब्लम का सल्यूशन मिलता है और उसी प्रॉब्लम से बहुत ही आसानी से हम अपने आप को बाहर भी निकाल पाते हैं। और देखिए यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी लियोज कि इस पूरी ही दुनिया में एक भी ऐसा इंसान नहीं है जिसकी लाइफ में कोई मसला ना हो, जिसकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम ना हो। आपने पीछे सुना भी होगा कि कैसे शाहरुख खान अपने बेटे के लिए परेशान हो रहे थे। और एक इंटरव्यू में मैंने हमारे रिस्पेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को अमेरिकन प्रेसिडेंट से कहते हुए सुना था कि वो पूरी पूरी रात नहीं सो पाते हैं। तो फिर से देखिए, कोई इंसान चाहे जितना भी अमीर हो, जितना भी पावरफुल हो, प्रॉब्लम्स तो सभी की ज़िंदगी में होती हैं। इनफैक्ट प्रॉब्लम्स इसी ज़िंदगी का एक हिस्सा है और इनको हम कैसे डील करते हैं वही डिटरमिन करता है कि हम कितने परेशान रहेंगे और कितने खुश रहेंगे। जब अगेन हम प्रॉब्लम्स पे फोकस करते हैं तो वही बढ़ती हैं और हम बहुत परेशान होते हैं। और जब हम सल्यूशन पे फोकस करते हैं तो कहीं सल्यूशंस ही हमारी लाइफ में बढ़ते हैं और हम हमेशा ही खुश, हमेशा ही you know बढ़िया फील करते हैं।
एंड देखिए एट ऑफ सोर्ड्स के नीचे कैरेज का कार्ड भी कहीं एक मूवमेंट, एक शिफ्ट की बात करता है। ये कार्ड कहता है जर्नी आइदर फिजिकल और मेंटल। तो कहीं आप ट्रैवल या तो फिज़िकली कर रहे हैं, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह पे, या फिर मेंटली भी किसी चीज़ को लेकर आप काफ़ी सोच रहे हैं, या फिर मेंटली इमोशनली भी एक शिफ्ट, एक मूवमेंट, एक चेंजेस आपकी एनर्जीज़ में आ रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of wands and candle. और देखिए टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं प्रेशर की बात करता है, बर्डन की बात करता है, स्ट्रेस की बात करता है। और इस चीज़ को सुन के आपने लियोस बिल्कुल भी नहीं परेशान होना, क्योंकि देखिए अभी अभी मैंने आपको कहा कि जो भी इश्यूज़ हमारे लाइफ में होते हैं उनको हम कैसे डील करते हैं, हमारी क्या अप्रोच होती है, वही डिटरमिन करता है कि हम कितने परेशान होंगे, कितने हम खुश होंगे। और देखिए अगर टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड इस वीक प्रेशर और बर्डन की बात करता है तो जाहिर सी बात है जो भी मसला आपकी लाइफ में है उसको आप कहीं प्रॉपरली नहीं डील कर रहे हैं। और देखिए सबके लिए यहाँ पे डिफरेंट इश्यूज, डिफरेंट मसले हो सकते हैं, या फिर डिफरेंट चीज़ों की वजह से एक प्रेशर, एक बर्डन हो सकता है। लेकिन टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि शायद आप ज़रूरत से ज़्यादा काम कर रहे हैं, यानी कि जितना आप कर सकते हैं उससे भी बहुत ज़्यादा कर रहे हैं और उससे भी बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपने अपने ऊपर ली हुई हैं। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है लियोस कि सबसे पहली बात आप अपने आप को ऑफलोड करें, अपना प्रेशर कम करें, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ कम करें और जितना आप कंफर्टेबली, जितना आप कन्वीनियंटली काम कर सकते हैं आप उतना ही काम करें। क्योंकि क्या होता है ना, देखिए उस टाइम तो हम अगेन जितना कर सकते हैं उससे ज़्यादा काम कर लेते हैं, हमें एक टेम्प्रेरी गेन भी हो जाता है, लेकिन आगे जाके फिर हमारी फिज़िकल हेल्थ इफ़ेक्ट होती है और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। और देखिए एक मैसेज टेन ऑफ वॉन्ड्स का ये भी होता है कि आप लोगों को बहुत ही प्यार से ना कहना सीखें, क्योंकि हो सकता है कि भाई जो भी आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं, आप उनको ना नहीं कह पा रहे हैं और आप अपना तो काम कर ही रहे हैं, साथ ही साथ आप उनका भी काम कर रहे हैं। तो इस चीज़ को भी चेक करके इस वीक आप ज़रूर करेक्ट करें। एंड टेन ऑफ वॉन्ड्स के नीचे यहाँ पे कैंडल का कार्ड कहता है you will be shown the way. तो देखिए जो भी इश्यूज़, जो भी मसले इस वीक आप किसी भी लेवल पे फेस कर रहे हैं, कैंडल का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि उनको ही सॉल्व करने के लिए आपको एक रास्ता मिलेगा, आपको एक वे दिखेगा।
लेकिन देखिए इसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि चीज़ों को सॉल्व करने के लिए एक डिज़ायर रखना, क्योंकि देखिए जब हम विक्टिम कॉन्शियसनेस में होते हैं, जब हम एक नेगेटिव एनर्जीज़ में होते हैं, तब कहीं हमारे सामने सोल्यूशन आता है, हम ना तो उसे देख पाते हैं और ना ही हम उसे अवेल करते हैं। तो देखिए चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी, चीज़ें ठीक हो जाएंगी, अगेन आपको रास्ता भी दिख जाएगा, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा ओपन माइंडेड होना बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर से मैं कहूँगी कि एक बिलीफ रखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा और आप सब कुछ ठीक करना चाहते हैं, क्योंकि अगर ऐसा माइंडसेट नहीं हुआ तो देखिए जितना भी छोटा सा मसला हो आप उसको ठीक नहीं कर पाएंगे, और अगर ऐसा एटीट्यूड आप अगेन रखेंगे तो जितना भी बड़ा मसला हो आप बहुत ही आसानी से उससे बाहर निकल जाएंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है नॉस्टैल्जिया, और ये कार्ड कहता है focus on the here and now. तो देखिए हो सकता है लियोस की इस वीक आप बहुत ज़्यादा पास्ट किसी इवेंट, पास्ट किसी रिलेशनशिप, पास्ट किसी चीज़ पे फोकस कर रहे हैं, और हो सकता है कि आपसे कोई गलती हुई हो, आपके किसी लव्ड वन, किसी कुलीग से कोई गलती हुई है, अगेन उस पर आप बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं और उसी को ही लेकर एक रिग्रेट भी रह रहा है। और देखिए लियोस, जब भी भी हम पास्ट पे फोकस कर रहे होते हैं, इसका मतलब होता है कि हम पीछे ही देखते जा रहे हैं, और जब तक हम पीछे देखते रहेंगे हम ज़िंदगी में कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है अगेन कि आप पास्ट को let go करें और प्रेजेंट मोमेंट पे, प्रेजेंट सिचुएशन पे, प्रेजेंट जो भी लोग, जो भी चीज़ें आपकी लाइफ में हैं, आप उन पे फोकस करें, कैसे उनको आप बेहतर करें, कैसे you know again मैं कहूँगी उनको आप खूबसूरत बनाएं। और देखिए जब आप अपने प्रेजेंट को खूबसूरत बना लेते हैं तो फ्यूचर खुद ब खुद ही खूबसूरत हो जाता है। तो इस चीज़ का भी ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए थर्ड हाउस का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of wands reverse and butterfly. और देखिए बटरफ्लाई का कार्ड कहता है a change for the better. तो कुछ चेंजेस किसी लेवल पे किसी तरीके के स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आते हुए दिख रहे हैं। और देखिए चेंजेस से ना हम सब लोग ही बहुत भागते हैं, क्योंकि पुरानी चीज़ों को लेकर इतना कंफर्ट आ जाता है और नई चीज़ों के बारे में कुछ पता नहीं होता है, या मैं कह सकती हूँ कि उतनी श्योरिटी नहीं होती है।
और इसीलिए हमें एक डर भी लगता है। लेकिन इस वीक आप बिल्कुल भी ना डरें, क्योंकि बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है a change for the better. तो जो भी चेंजेस आ रहे हैं वो बेटर एनर्जीज लेकर आ रहे हैं। या फिर कुछ लोगों के लिए ये मैसेज भी हो सकता है कि अगर कुछ चेंजेस लाने की ज़रूरत है तो आप ज़रूर लेकर आएँ, क्योंकि यही चेंजेस अगेन एक बेटर एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में लेकर आएंगे। एंड देखिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि कहीं अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों को एक्सपैंड करना चाह रहे हैं, नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी जो भी करंटली चीज़ें चल रही हैं उन पे ना फोकस करके आप लॉन्ग टर्म प्लानिंग करना चाह रहे हैं, आप लॉन्ग टर्म गोल्स बनाना चाह रहे हैं, लेकिन इसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज़, कुछ मसले हैं, यानी कि आप उस तरीके से फ्यूचर की प्लानिंग नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए ये कार्ड कहीं वेटिंग एंड अलाउइंग वाली एनर्जीज़ की भी बात करता है, तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अगेन किसी चीज़ का इंतज़ार रह रहा है और ये इंतज़ार भी सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ लोगों के लिए राइट टाइमिंग का इंतज़ार हो सकता है, कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे किसी चीज़ के लिए आपने बहुत एफर्ट किया और उसी के रिज़ल्ट का आप इंतज़ार कर रहे हैं। कुछ के लिए किसी फ़ोन कॉल, किसी ईमेल, किसी मैसेज या फिर किसी भी चीज़ का इंतज़ार रह रहा है और कहीं ये इंतज़ार उतना कंफर्टेबल नहीं है, या मैं कह सकती हूँ कि थोड़े से रेस्टलेस आप इसी इंतज़ार वाले पीरियड में हो रहे हैं। आपके लिए इतना आसान नहीं हो रहा है इंतज़ार करना। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं four of wands reverse and forest. तो देखिए सबसे पहली बात, दोनों ही फ्रंट्स के लिए वॉन्ड्स के कार्ड्स हैं और दोनों ही कार्ड्स रिवर्स हैं। तो ओवरऑल के लिए कहीं देखिए वॉन्ड्स की ही एनर्जीज़ में एक बैलेंस नहीं है। यहाँ पर कुछ लोग हो सकता है कि या तो बहुत ज़्यादा ही एंथुजियास्टिक, एक्साइटेड किसी चीज़ के लिए हो रहे हैं, या फिर ओवरऑल आपका एंथुजियाज्म, आपका एक्साइटमेंट इस वीक काफ़ी लो रह रहा है। और स्पेसिफिकली देखिए फोर ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स के कार्ड को देखें तो ये कार्ड कहीं change of place, change of location की बात करता है, गेट टुगेदर की बात करता है, सेलिब्रेशन की बात करता है, कंपेनियनशिप टुगेदरनेस की भी बात करता है। और इस वीक अगेन ये कार्ड रिवर्स है, तो इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे मसले, छोटे मोटे इश्यूज रह रहे हैं। और फिर से देखिए ये जनरल रीडिंग होती है तो सबके लिए ये इश्यूज़, ये मसले डिफ़र कर सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी गेट टुगेदर में आप जा रहे हैं और लोगों के साथ नहीं कनेक्ट कर पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई सेलिब्रेशन आप करना चाह रहे हैं, जगह को लेकर कुछ इश्यूज़ हो रहे हैं, या फिर आप प्रॉपरली प्लानिंग नहीं कर पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड बुकिंग्स आपको नहीं मिल रही हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि अगेन कुछ चेंजेस आप लाना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज़ हैं। तो फिर से देखिए, जो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट इश्यूज़, डिफरेंट मसले इन्हीं चीज़ों को लेकर हो रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए फॉरेस्ट का कार्ड कहता है शायद इसी वजह से या अदरवाइज़ भी एक मडल्ड अनक्लियर थिंकिंग है। आप क्लियरली चीज़ों को नहीं देख पा रहे हैं, आप क्लियरली चीज़ों को नहीं समझ पा रहे हैं। किसी तरीके की कन्फ्यूजन भी मन ही मन आप इस वीक महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए गार्डन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है something lovely will grow from this. तो देखिए यहाँ पे गार्डन का कार्ड कहीं हमारी ही ज़िंदगी को रिप्रेजेंट करता है। इन नटशेल ये कार्ड कहता है कि ज़िंदगी एक गार्डन के समान होती है और इस गार्डन में हम क्या ग्रो करते हैं वो हमारे ऊपर ही डिपेंड करता है। अगर हम इसमें करेला बोते हैं तो फिर करेले का पेड़ निकलता है, हम कांटे बोते हैं तो कांटे निकलते हैं, हम फूल बोते हैं तो फूल निकलते हैं, हम संतरे सेब को बोते हैं तो वही पेड़ भी हमें मिलता है। तो अगेन देखिए कहने का मतलब ये है कि हो सकता है कि दोनों ही फ्रंट्स के लिए छोटे मोटे इश्यूज चल रहे हैं और इसी वजह से कहीं एक बैलेंस्ड एनर्जीज भी नहीं दिख रही हैं। और ऐसे में आप क्या अपने गार्डन में बोएंगे वही पेड़ भी आपको मिलेगा। और देखिए बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है something lovely will grow from this. तो कॉन्शियसली थोड़ा सा एक एफर्ट करके बहुत ही खूबसूरत चीज़ें इस गार्डन में ग्रो करें ताकि खूबसूरत ही चीज़ें आपको मिलें। बहुत ही खूबसूरत पौधे, फूल, अगेन फ्रूट्स आप ग्रो करें ताकि यही आपको मिले भी। अब बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे मैम कैसे हम ज़िंदगी के गार्डन में खूबसूरत चीज़ें बो करें। तो देखिए इसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट होता है कि आप अपने थॉट्स की चेकिंग करें। जैसे ही एक नेगेटिव थॉट आता है उसी टाइम आपने अपने आप को बोलना है रिकॉल, कैंसिल, डिलीट, यानी कि उस नेगेटिव थॉट को आपने डिलीट करना है और उसको तुरंत ही पॉजिटिव थॉट के साथ आपने रिप्लेस करना है। क्योंकि देखिए थॉट्स ही बीज के समान होते हैं, मैंने हमेशा कहा है। और अगर आप पॉजिटिव बीज अपने गार्डन में बोएंगे तो डेफिनेटली बहुत ही पॉजिटिव चीज़ें अपने ज़िंदगी के गार्डन में आप पाएंगे भी। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे।
तो ये था Virgos आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ace of swords and axe. तो देखिए एक कार्ड में तलवार है और दूसरी कार्ड में एक्स है और ये दोनों ही कार्ड्स कुछ इश्यूज, कुछ मसले, कुछ चैलेंजेस की बात करते हैं और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़ा कोई मसला नहीं होगा, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। और ये कार्ड्स कहते हैं कि जो भी आप चाह रहे हैं, जो भी आप कर रहे हैं, कहीं आपको एक स्मूथ गोइंग मिलती हुई नहीं दिख रही है। एक्स के कार्ड में देखिए बहुत ही क्लियरली लिखा हुआ है forces working against you. Literally कुछ लोगों को ऐसे लग सकता है कि आपको कोई पीछे खींच रहा है। अगेन आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन उस स्पीड से आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। लेकिन देखिए आप भी लिब्रास कम नहीं हैं, जो भी इश्यूज़ हैं, जो भी मसले हैं, आप बिल्कुल भी उनसे घबरा नहीं रहे हैं। आपने भी अपने हाथ में तलवार पकड़ी हुई है और डट के सभी इश्यूज, सभी मसलों का आप सामना कर रहे हैं। और देखिए ऐसी एनर्जीज़ में जाहिर सी बात है अगर आप रहेंगे तो आपको सक्सेस, विक्ट्री ज़रूर मिलेगी। और वैसे भी एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड जहां एक तरफ चैलेंजेस की बात करता है, वहीं विक्ट्री और सक्सेस की भी बात करता है। तो नटशल में ये कार्ड कहता है कि अगर आप फाइटिंग स्पिरिट रखते हैं, आप बहुत ही करेजियसली अपफ्रंट होके हर चीज़ को डील करते हैं, तो फिर से मैं कहूँगी एक सक्सेस, एक विक्ट्री आपको ज़रूर ज़रूर मिलेगी। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए eight of cups reverse and hand के कार्ड्स हैं। और एट ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि पीछे किसी भी चीज़ को छोड़कर अगर आप आगे बढ़े तो उसी चीज़ के पास इस वीक या तो आप वापस आना चाह रहे हैं या फिर वापस आ रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए यहाँ पे थोड़ा थोड़ा डिफ़र करेगा। कुछ लोगों के लिए कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ लोगों के लिए कोई इंसान हो सकता है, कुछ के लिए जगह हो सकती है, कुछ के लिए आदत, बिहेवियर हो सकता है। अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको छोड़ के आप आगे बढ़े। इस वीक आप उसी चीज़ के पास वापस आना चाहते हैं और ऐसा करके एक हैप्पीनेस, जॉय आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए नीचे हैंड का कार्ड कहता है in need of help, assistant and guidance. और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी हो सकता है कि किसी हेल्प, किसी गाइडेंस की आपको ज़रूरत पड़े। और अगर ऐसा आप पाएँ लिब्रास तो ज़रूर ये गाइडेंस, ज़रूर ये हेल्प आप लें, क्योंकि कितनी बारी देखिए, किसी से हेल्प लेने में, किसी से गाइडेंस लेने के लिए हम बहुत रिलक्टेंट होते हैं। कभी-कभी हमें लगता है कि कहीं सामने वाला ना मना कर दे, और कभी-कभी हम इस चीज़ को एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं कि हमें भी हेल्प की ज़रूरत पड़ सकती है। और देखिए, ये हेल्प कहीं बंद कमरे में या मैं कहूँगी अंधेरे कमरे में लाइट के समान होती है। जैसे आप अगेन एकदम से अंधेरे कमरे में जाते हैं, आपको कुछ भी नहीं दिखता है, और उसी कमरे में अगर आप अपना काम करेंगे तो आपको ठोकर लग सकती है और आप परेशान भी हो सकते हैं क्योंकि आपको कुछ दिख ही नहीं रहा है। जैसे ही आप लाइट जलाते हैं वैसे ही हर चीज़ क्लियर हो जाती है, आप बेटर फील करते हैं। और देखिए, ये गाइडेंस, ये हेल्प भी कहीं अगेन अंधेरे कमरे में लाइट के समान होती है। तो ज़रूर किसी भी हेल्प, किसी भी सपोर्ट की आपको ज़रूरत हो तो आप ज़रूर अपने लव्ड वंस, अपने क्लोज वंस से लेने में ना हिचकिचाएँ। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए ग्रे का कार्ड है और ये कार्ड कहता है एंडिंग्स आर इनएविटेबल. तो देखिए, किसी भी चीज़ को अगर एंड करने की ज़रूरत है या फिर कोई चीज़ एंड हो रही है और आप उसी चीज़ को let go नहीं कर पा रहे हैं, उसी चीज़ को आप बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं, तो यहाँ पे इस कार्ड का आपके लिए यही मैसेज है कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसी चीज़ को अगेन आप let go करें। और देखिए, ये कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि किसी चीज़ को छोड़ के पर्सनल फ्रंट में आगे बढ़ने की ज़रूरत है और आप नहीं बढ़ पा रहे हैं, आप उस चीज़ को नहीं अगेन मैं कहूँगी let go कर पा रहे हैं। और हो सकता है कि पर्सनल फ्रंट के लिए ही आपको गाइडेंस का कार्ड एक गाइडेंस भी दे रहा है कि जितनी जल्दी आप इस एंडिंग को एक्सेप्ट करेंगे, जितनी जल्दी आप you know इन्हीं चीज़ों को let go करेंगे जो आपको सर्व नहीं कर रही हैं, जो आपको परेशान कर रही हैं, उतनी ही जल्दी एक हैप्पीनेस, एक जॉय भी आप अपनी लाइफ में लेकर आएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए मून का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं two of pentacles reverse and fox. और देखिए फॉक्स का कार्ड कहता है shrewdness and resourcefulness specially in business. और हम सब लोग जानते हैं कि फॉक्स अपनी क्लेवरनेस, अपनी कनिंगनेस के लिए जानी जाती है।
और कुछ ऐसी ही एनर्जीज या तो इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही हैं या फिर कार्ड्स आपको एडवाइस कर रहे हैं कि ऐसी ही एनर्जीज में रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि क्या होता है ना, एट टाइम्स जब हम बहुत सादगी के साथ, बहुत सिंप्लिसिटी के साथ चीज़ों को डील करते हैं तो सामने वाला हमें फॉर ग्रांटेड लेता है और फिर हम बहुत परेशान होते हैं। और मैंने हमेशा कहा है कि कोई भी चीज़ चाहे जितनी भी अच्छी हो, जब वो ज़रूरत से ज़्यादा होती है तो हमें परेशान करती है। जैसे खाने में नमक, हलवे में चीनी, अगेन बहुत अहम है, लेकिन फिर से मैं कहूँगी जब ये ज़रूरत से ज़्यादा होती हैं तो उसी चीज़ को ख़राब करती हैं। ऐसे ही ओवर सिंप्लिसिटी, ओवर सादगी भी कहीं हमें परेशान कर सकती है। एक हेल्दी मैनिपुलेशन, एक हेल्दी स्मार्टनेस एट टाइम्स चाहिए होती है और कुछ ऐसी ही एडवाइस कार्ड्स भी आपको इस वीक अगेन स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए देते हुए दिख रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए देखिए ये भी हो सकता है कि कोई इंसान है आपके वर्क फ्रंट में जो बहुत मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, जो बहुत स्मार्टली चीज़ों को डील कर रहे हैं, और अगर ऐसा आप भी पाएँ स्कॉर्पियोज तो थोड़ी सी चेकिंग कर लें कि उनकी मैनिपुलेशन हेल्दी है या फिर देखिए अनहेल्दी है। अनहेल्दी मैनिपुलेशन का मतलब है कि क्या उनके मोटिव्स, क्या उनकी इंटेंशंस इसी मैनिपुलेशन के पीछे ठीक हैं या फिर गलत हैं। अगर आपको लगे ठीक है तो कोई बात नहीं, और अगर आपको लगे कि गलत हैं तो आप कॉशियस रहें, तो आप थोड़े से कॉन्शियस रहें, ब्लाइंडली किसी पे भी ट्रस्ट ना करें। एंड देखिए फॉक्स के ऊपर टू ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि सरफेस लेवल पे इसी वजह से या फिर अदरवाइज भी एक फ्लक्चुएटिंग सी एनर्जीज रह सकती हैं, जहाँ पे एक स्टेबिलिटी आप नहीं महसूस कर पा रहे हैं, जहाँ पे हो सकता है कि किसी दो चीज़ों को या तो आप बैलेंस करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, या फिर हो सकता है अगेन आप एक से ज़्यादा चीज़ें कर रहे हैं और उन्हीं को मैनेज करने में कुछ इश्यूज, कुछ मसले हैं। कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेनी है और कहीं ये डिसीजन, ये चॉइस भी आप नहीं ले पा रहे हैं, आप टू माइंड्स में इन्हीं चीज़ों को लेकर रहते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं king of cups and dog close-up. और देखिए डॉग क्लोजअप का कार्ड कहता है pleasure with a close friend. और फिर से देखिए किंग ऑफ कप्स के कार्ड को देखें तो ये कार्ड भी कहीं बहुत ही लविंग, बहुत ही केयरिंग एनर्जीज की बात करता है, कहीं लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ बहुत ही क्वालिटी टाइम स्पेंड करने की बात करता है। तो देखिए दोनों कार्ड्स को कंबाइन करें तो या तो किसी स्पेसिफिक फ्रेंड, क्लोज वन के साथ आप बहुत ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, उनके साथ आप ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग कर रहे हैं, उनके साथ आप अगेन मैं कहूँगी कि बहुत ज़्यादा एक लविंग और केयरिंग एनर्जीज शेयर कर रहे हैं। और देखिए ये क्लोज वन, ये लव्ड वन कोई भी हो सकता है, इनफैक्ट सबके लिए डिफ़र कर सकता है। हमेशा ही देखिए जो हमारी उम्र के होते हैं वो ही हमारे फ्रेंड्स नहीं होते हैं। एट टाइम्स हमारी मदर भी हमारी बेस्ट फ्रेंड हो सकती है, एट टाइम्स हमारे फादर हमारे बेस्ट फ्रेंड हो सकते हैं, सिस्टर, या फिर देखिए कोई भी इंसान जिसके साथ बहुत एक फ्रेंडली सी एनर्जीज रहती हैं, अगेन उनके साथ आप बहुत ज़्यादा मज़ा मस्ती फ़न करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए अगेन एक लविंग केयरिंग एनर्जीज आपके पर्सनल फ्रंट में रह रही हैं। या तो किसी खास इंसान को अगेन आप बहुत अपना लव केयर एक्सप्रेस कर रहे हैं, या फिर यही लव केयर आपको किसी खास इंसान से मिल रही हैं। तो नटशल में देखिए पर्सनल फ्रंट में काफ़ी अच्छी एनर्जीज इस वीक रहती हुई दिख रही हैं और प्रोफेशनल फ्रंट में एक बैलेंस लाने की ज़रूरत है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए ट्री का कार्ड है और ट्री का कार्ड कहता है let them go. तो कोई भी चीज़ इस वीक आपको लगे कि आपको सर्व नहीं कर रही है, किसी भी लेवल पे परेशान कर रही है, उसको let go करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखिए ये सबके लिए डिफ़र कर सकता है क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए इस वीक के लिए ही कोई इंसान, कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कोई आदत हो सकती है, या फिर से मैं कहूँगी कोई भी चीज़ हो सकती है। और देखिए ये let go का कार्ड इसी वीक के लिए गाइडेंस है, हमेशा के लिए नहीं है। तो इस वीक बहुत क्लिंग आप किसी भी चीज़ को ना करें, बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ को आप होल्ड ऑन ना करें, थोड़ा सा अगेन मैं कहूँगी एक लेटिंग गो वाली एनर्जीज में रहें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए जेमिनी साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।